देखती आँखों और सुनते कानों को मेरा स्लाम पहुंचे आज हम आपको कामजाब लोगों के दस रास बताएंगे ये ऐसे रास हैं जिनने जानकर कोई आदमी किसी भी शुबे में कामजाबी हासल कर सकता है कामजाबी का पहला असूल आपको अपने आप पर इतबार होना चाहिए आपके अंदर एक इतमाद होना चाहिए कि आप ये काम कर सकते हैं बहुत सारे लोग हैं जो काम तो शुरू कर लेते हैं लेकिन उनके दिल में एक शक रहता है शायद इसका नतीजा अचा ना लिखे शायद मैं पास ना हूँ इमतिहान में शायद ये कारोबार ना चले लेकिन जात रखिए जब तक आपके अंदर ये एहसास नहीं पैदा हो जाता कि आप इस काम करने के काबल हैं आपको काम्याबी मिलने का इमकान बहुत काम है जोहीं आपके अंदर ये इतमाद ये एहसास पैदा हो जाएगा कि आप ये कार सकते हैं तो ये ऐसी सोचें कि काम हो जाएगा या काम नहीं होगा क्या मुझ में काबलियत भी है वो तकरीमन खतम हो जाती है और काम्याबी खुद बखुद आना शुरू हो जाती है तो अपने अंदर एतमाद पैदा कीजिए काम्याब लोगों की ये एक बहुत बड़ी खूबी है दूसरा असूर कि मेहनत का काम्याबी से कोई ऐसा खास तालुक नहीं है मेहनत करनी चाहिए उसके बगार काम्याबी नहीं मिलती लेकिन बास लोग बहुत काम मेहनत करते हैं और बहुत जल्दी काम्याब हो जाते है बास लोग उसी मकसद के लिए बेश्मार मेहनत करते हैं और काम्याबी नहीं मिलती उस फरक को पहचानी है ये फरक ऐसा ही है जैसे एक आदमी ने मश्रक की सिम्मत में दस मील की दौर लगानी हो लेकिन वो दौर लगानी शुरू कर दे मगरब की सिम्मत में वो ना कभी अपनी मंजल पर पहुंचेगा बलके बेशमार मेनत भी करेगा ठक भी जाएगा और कोई कामजाबी हासल नहीं होगी कहने का मकसद है कि कामजाबी हासल करने के लिए एक मनसूबा बनाएं उसको काख़़ पर लिखें उन लोगों से मिलें जो ये काम कर चुके हैं और फिर जब आपका मनसूबा तियार हो जाए तो फिर उस पर अमल करना शुरू करें ये वो दस मील की दौरों की जो आप या एक नए चीज़ के साथ तखलीक की भी ताकत हो इसकी मिसाल ऐसे ही है कि जब बुलिट ट्रेन बनी जपान में तो उन्होंने एक स्रूंग खो दी उसके ट्रैक के दरम्याद जिसमें से पानी का चश्मा निकलाया और बेशमार पानी कठा हो गया उन्होंने बहुत सारी क कमपनियों को कहा जी यह पानी हमें नहीं चाहिए इसको नकालना है तो कमपनियों ने ऐसा किया कि उन्हें लंबे-लंबे बेशमार मनाफ़ा हुआ और पानी बी काम पढ़ गया उन्होंने सोचा और पानी निकला आता तो अच्छा था उनका ट्रैक भी सूप गया यह ऐसे आइडिये हर चीज में हर कारोबार में बनाए जा सकते हैं और यह कामपनियों को बहुत ही इनसान के क्रीब कर देते हैं कामपनियों का चौता अरसूर जो कुछ करें आप उसको इन्जॉय करें उसमें खुशी महसूस करें जरूरी नहीं है कि आपको एकदम बड़ी बड़ी कामपनियों मिलना शुरू हो जाएं जो शक्स मेंनत करता है और ठीक सिम्मत में मेंनत करता है उसको चोटी चोटी कामपनियों को पहचाने उनमें खुशी महसूस करें अगर आप कारोबार कर रहे हैं तो थोड़ा सा पैसा आपको मिल गया है तो वो एक कामपनियों के लिए चोटी कामपनियों के लिए चोटी कामपनियों हासल करना बहुत ही जरूरी है पांच्वें आसूर काम याप लोग कभी ऐसा काम नहीं करते जिसमें उनका दिल ना लगे है ये ऐसे ही है जैसे आपको एक सबजी खाना बहुत ही नापसंद है तो कोई आपको कहें नहीं जी ये सबजी आपने जरूर खानी है तो आप सोचें आपका क्या हाल होगा अगर कोई काम आपका दिल करने को नहीं चाहता तो उसमें कोई बुराई नहीं है आसानी महसूस करेंगे और एक बात याद रखनी चाहिए जब हम 18 साल या उससे ज्यादा हो जाते हैं तो हमारे में एक ऐसी शक्सियत जनम लेती है जिसको बदलना बड़ा मुश्कल होता है तो आप अपने मताबिक ऐसा काम शुरू करें या ऐसा काम करें जिसमें आपको मज़ा आरता हो उसमें कामजाबी का इमकान बहुत ज्यादा बढ़ जाता है तो यही कामजाबी लोगों का एक बहुत बड़ा रास है कामजाब लोगों का छटा असूर वो कभी आम आदमी नहीं बनना चाहते उन्होंने अपने मकसद को बहुत उपर करके रखा होता है और वो उसकी तरफ बड़े मनसुबा बंदी करके चलते हैं उसके मिसाल ऐसे ही है जैसे एक कंपनी में एक सुपरवाइजर है वो अपने दूसरे स्टाफ को कहता है कि देखो भई मैं तो सफाई का काम भी कर लेता हूं ये भी कर लेता हूं वो भी कर लेता हूं लेकिन वो वाव एवरेज होना ऐसा है जैसे जो काम आप उसका है वो अपना काम पहचाने उसको अच्छा करें ये हर आदमी एक मिशीन का हिस्ता होता है अगर एक भी मिशीन का पुर्जा खराब हो जाए पूरी मिशीन चलने से बंद हो जाती है कामजादमी का साथ महासूल याद अपने मकसद को टाइम की हदों में बंद कर देना नाकामी का बाहिस बनता है। कामजाब लोगों का मकसद ये होता है कि जो कुछ भी हो मैंने इस मकसद को हासल करके रहना है। जैसे आप एक कालिज में दाकल हो आपका मकसद गरी हासल करना है अब थोड़े वक्त में कर लोग तो एक बात याद रखेंगे कि आपके पास डिग्री है कि नहीं है अगर आप थोड़ा या ज्यादा जितना भी वक्त लगाएं और आपका मकसद आपको हासल नहीं हो लोग आपको हमेशा नाकाम सब्देंगे और वैसे भी आप अपने मकसद में नाकाम हो जाएंगे तो याद रखिये वक्त जरूरी है वक्त के साथ काम करना चाहिए लेकिन अपने मकसद को वक्त में कैna काई करदेना नाकामी का बाहिस बनती है कामजाब लोगों का आठवा हसूल ये है कि वो वक्त के साथ बदलते हैं इसकी मिसाल ऐसे ही है जैसे एक आदमी ने आज से 20 साल पहले एक साइकल की कमपनी बनाए उस वक्त की साइकल जो बनाता था बहुत मौडरन थी लोग खरीदते थे इंजॉय करते थे लेकिन वक्त के साथ साथ साइकल में सिप्रिंग लग गए साइकल में बैटरियां लग गए साइकल में और बास सारी तरदीलियां आ गए तो उसने उन में से किसी को इसका कारोबार ठाप हो जाएगा कारुबार या कोई भी मकस्द जो आप हासल करना चाहते हैं उसमें वक्त के साथ चले वक्त के साथ लाए गई तबदीलियां आप उसमें लाएं इसलिए मैंने आपको ये दूसरा और तीसरा रूल दबारा दखाया वक्त के साथ लाई गे तबदीलियों जो हैं उनके लिए जरूरी है कि आप एक खास डारेक्शन में मैंनत करें आप आइडेंटिफाई करें कि मैंनत कहां करनी है और फिर क्रियेटिव हो आठवा असूल ये है जो पहले मैं बियान कर रहा था कि आप वक्त के साथ साथ बद्रें और ऐसी तब्दिनियां लाएं जो आपके कारुबार में नफे का बास सो अगला और नवा असूल ये है कि ये कोई एक चीज़ नहीं होती जो आपकी कामजाबी या आपके मकसद को हासल करने में काम करती है ये एक से ज्यादा चीज़े हैं जो आपस में मिलके आपका आखरी मकसद हासल होगा जैसे चोटी-चोटी काम्याबियां जो आपको बढ़ाई में दो साल या तीन साल के दुरान मिलती हैं, कारोबार में चोटे-चोटे मनाफ़ा जो चोटी-चोटी काम्याबियां जो आपको कटी होती जाती हैं, जब सब चीजें कटी होती हैं तो फिर एक काम्याबी और आप इस्टियार देखते हैं कि 30 सेकंड के अंदर अंदर बहुत मोटा आदमी बहुत पतला हो गया ये फिल्म और इस्टियार में तो हो सकते हैं आम जिन्दगी में ऐसा नहीं होता है आपको तबदीली लाना मुंकिन है लेकिन आसान नहीं है जब आप अपना कारोबार की कामजाबी के लिए उसमें वक्त के साथ की तबदीली लाना चाहें या कोई और तबदीली जो आपने रिसर्च करके और सोच बाल के सोची है तो आपका दमाग इस बात पर कंसंट्रेट करें कि ये तबदीली को मैंने हासल करना है ये नहीं कि थोड़े दिनों में या थोड़े वक्त में आपको तबदीली हासल नहीं होई तो आप प्रेशान होकर बैठ जाएं कि ये मेरे साथ क्या हो गया मेरा तो काम ही नहीं हो रहा तबदीली लाना एक मुश्कल काम होता है इसमें वक्त लगता है और आप वो वक्त इस पर लगाएं और जैसा मैंने पहले बताया कि किसी मकसद को वक्त में कैद कर देना कामजाबी के इलामत नहीं है जाने से पहले आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें लाइक कर दें और हम आपको ऐसी वीडियो और बनाकर इन्शालला दिखाते रहेंगे अपना ख्याल रखिए